श्रीमद भगवद गीता भावार्थ सहित अध्याय छह आत्मसंयमयोग श्लोक एक अध्याय छह आत्मसंयमयोग श्लोक। कर्मयोग का विषय और योगारूढ़ पुरुष के लक्षण। श्री भगवानुवाच अनाश्रितः कर्मफल कार्यं कर्म करोति यः। स संन्यासी च योगी च न निरग्निन चाक्रियः। भावार्थ श्री भगवान बोले, जो पुरुष कर्मफल का आश्रय न लेकर करने योग्य कर्म करता है, वो संन्यासी तथा योगी है और केवल अग्नि का त्याग करने वाला संन्यासी नहीं है तथा केवल क्रियाओं का त्याग करने वाला योगी नहीं है। श्लोक दो अध्याय छह आत्मसंयमयोग श्लोक यम संन्यासमिति प्राहुर्योगः तम विद्धि पांडव न ह्यसन्न्यस्त्स्नल्पो योगी भवति कश्चन। भावार्थ है अर्जुन, जिसको संन्यास गीता अध्याय तीन श्लोक तीन की टिप्पणी में इसका खुलासा अर्थ लिखा है, ऐसा कहते हैं, उसी को तू योग गीता अध्याय तीन श्लोक तीन की टिप्पणी में इसका खुलासा अर्थ लिखा है, जान, क्योंकि संकल्पों का त्याग न करने वाला कोई भी पुरुष योगी नहीं होता। श्लोक तीन अध्याय छह आत्मसंयमयोग श्लोक आरुरुषो मुनेर्योग कर्म कारण मुच्यते योगारूढ़स्य तस्यैव शमः कारण मुच्यते। भावार्थ योग में आरूढ़ होने की इच्छा वाले मननशील पुरुष के लिए योग की प्राप्ति में निष्काम भाव से कर्म करना ही हेतु कहा जाता है और योगारूढ़ हो जाने पर उस योगारूढ़ पुरुष का जो सर्वसंकल्पों का अभाव है, वही कल्याण में हेतु कहा जाता है। श्लोक चार अध्याय छह आत्मसंयमयोग श्लोक यदा ही नेन्द्रियार्थेषु न कर्म स्वनुषजते सर्वसंकल्पसन्न्यासी योगारूढ़ोच्यते। भावार्थ जिस काल में न तो इंद्रियों के भोगों में और न कर्मों में ही आसक्त होता है, उस काल में सर्वसंकल्पों का त्यागी पुरुष योगारूढ़ कहा जाता है। श्लोक पाँच अध्याय छह आत्मसंयमयोग श्लोक आत्मा उद्धार के लिए प्रेरणा और भगवत प्राप्त पुरुष के लक्षण। उद्धरेदात्मनात्मान्न नात्मानमवसाद्येत आत्मैव ह्यात्मनो बंधुरामैव रिपुरात्मनः। भावार्थ अपने द्वारा अपना संसार समुद्र से उद्धार करे और अपने को अधोगति में न डाले, क्योंकि यह मनुष्य आप ही तो अपना मित्र है और आप ही अपना शत्रु है। श्लोक छह अध्याय छह आत्मसंयमयोग श्लोक बंधुरात्मात्मनस्य येनात्मैवाम्ना जितः अनात्मनस्तु शत्रुत्वे वर्तेतात्मैव शत्रुवत। भावार्थ जिस जीवात्मा द्वारा मन और इंद्रियों सहित शरीर जीता हुआ है, उस जीवात्मा का तो वो आप ही मित्र है और जिसके द्वारा मन तथा इंद्रियों सहित शरीर नहीं जीता गया है, उसके लिए वो आप ही शत्रु के सदृश शत्रुता में बरतता है। श्लोक सात अध्याय छह आत्मसंयमयोग श्लोक जितात्मनः प्रशांतस्य परमात्मा शीतोष्ण सुखदुःखेषु तथा मानापमानयोः समाहितः। भावार्थ सर्दी गर्मी और सुख दुख आदि में तथा मान और अपमान में जिसके अंतःकरण की वृत्तियाँ भली भांति शांत हैं, ऐसे स्वाधीन आत्मा वाले पुरुष के ज्ञान में सच्चिदानंद घन परमात्मा सम्यक प्रकार से स्थित है, अर्थात उसके ज्ञान में परमात्मा के सिवा अन्य कुछ है ही नहीं। श्लोक आठ अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा कूटस्थो विजितेन्द्रियः युक्त इत्युच्यते योगी। समलोष्टाश्मकांचनः भावार्थ जिसका अंतःकरण ज्ञान विज्ञान से तृप्त है, जिसकी स्थिति विकार रहित है, जिसकी इंद्रियां भली भांति जीती हुई हैं और जिसके लिए मिट्टी, पत्थर और सुवर्ण समान हैं, वह योगी युक्त अर्थात भगवत प्राप्त है, ऐसे कहा जाता है। श्लोक नौ अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक सुहृन्मित्रार्योदासीन मध्यस्थद्वेष बंधुषु साधुष्वपि च पापेषु संबुद्धिर्विशिष्यते। भावार्थ सुहृद स्वार्थ रहित सबका हित करने वाला, मित्र, वैरी, उदासीन, पक्षपात रहित, मध्यस्थ, दोनों ओर की भलाई चाहने वाला, द्वेष्य और बंधुगणों में, धर्मात्माओं में और पापियों में भी समान भाव रखने वाला अत्यंत श्रेष्ठ है। श्लोक दस अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक योगी युञ्जीत सततमात्मा न रहसि स्थितः एकाकी यच्चित्तात्मा निराशीर परिग्रह। भावार्थ मन और इंद्रियों सहित शरीर को वश में रखने वाला, आशा रहित और संग्रह रहित योगी अकेला ही एकांत स्थान में स्थित होकर आत्मा को निरंतर परमात्मा में लगाए। श्लोक ग्यारह अध्याय छह। आत्मसंयम योग श्लोक विस्तार से ध्यान योग का विषय। शुचौ देशे प्रतिष्ठाप्य स्थिरमासन्मात्मनः नात्युच्छ्रितं नातिनीच चैलोजिनकुशोत्तरम। भावार्थ शुद्ध भूमि में जिसके ऊपर क्रमशः कुशा, मृगछाला और वस्त्र बिछे हैं, जो न बहुत ऊंचा है और न बहुत नीचा, ऐसे अपने आसन को स्थिर स्थापन करके। श्लोक बारह अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक तत्रकाग्रन मनः कृत्वा यच्चित्तेन्द्रियक्रिया उपविश्यासने युञ्ज्याद्योगमात्मविशुद्धये। भावार्थ उस आसन पर बैठकर चित्त और इंद्रियों की क्रियाओं को वश में रखते हुए मन को एकाग्र करके अंतःकरण की शुद्धि के लिए योग का अभ्यास करे। श्लोक तेरह अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक सम कायशिरोग्रीवं धारन चली स्थिरः संप्रेक्ष्य नासिकाग्रं स्वम दिशश्वानवलोक्यन। भावार्थ काया, सिर और गले को समान एवं अचल धारण करके और स्थिर होकर अपनी नासिका के अग्रभाग पर दृष्टि जमाकर अन्य दिशाओं को न देखता हुआ। श्लोक चौदह अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक प्रशांतात्मा विगत भी ब्रह्मचार्यव्रते स्थितः मनः संयम्य मच्चितो युक्त आसीत मत्परः। भावार्थ ब्रह्मचारी के व्रत में स्थित, भयरहित तथा भलीभांति शांत अंतःकरण वाला सावधान योगी मन को रोककर मुझमें चितवाला और मेरे परायण होकर स्थित होए। श्लोक पंद्रह अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक युञ्जनेव सदात्मान्न योगी नियतमानस शांतिन निर्वाण परमा मत्संस्थामधिगच्छति। भावार्थ वश में किए हुए मनवाला योगी इस प्रकार आत्मा को निरंतर मुझ परमेश्वर के स्वरूप में लगाता हुआ मुझ में रहने वाली परमानंद की पराकाष्ठारूप शांति को प्राप्त होता है। श्लोक सोलह अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक नात्यश्वत्स्तु योगोस्ति न चैकांतम निष्ठतः न चाति स्वप्नशीलस्य जाग्रतो नैव। चार्जुन भावार्थ है अर्जुन, ये योग न तो बहुत खाने वाले का, न बिल्कुल न खाने वाले का, न बहुत शयन करने के स्वभाव वाले का और न सदा जागने वाले का ही सिद्ध होता है। श्लोक सत्रह अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक युक्ताहार विहारस्य युक्तचेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुःखा। भावार्थ दुखों का नाश करने वाला योग तो यथायोग्य आहार विहार करने वाले का, कर्मों में यथायोग्य चेष्टा करने वाले का और यथायोग्य सोने तथा जागने वाले का ही सिद्ध होता है। श्लोक अठारह अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक यदा विनियत चित्मात्मनेवावतिष्ठते निःस्पृहः सर्वकाम्भ्यो युक्त इत्युच्यते। तदा भावार्थ अत्यंत वश में किया हुआ चित्त जिस काल में परमात्मा में ही भली भांति स्थित हो जाता है, उस काल में संपूर्ण भोगों से स्पृहारहित पुरुष योगयुक्त है, ऐसा कहा जाता है। श्लोक उन्नीस अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक यथा दीपो निवातस्थो नेगते सोपमा स्मृता योगिनो यच्चित्तस्य युञ्जतो योगमाम्नः। भावार्थ जिस प्रकार वायुरहित स्थान में स्थित दीपक चलायमान नहीं होता, वैसी ही उपमा परमात्मा के ध्यान में लगे हुए योगी के जीते हुए चित्त की कही गई है। श्लोक बीस अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक यत्रोपमते चित्त निरुद्धम योग सेव्या यत्र चैवात्मनात्मान्न पश्यन्नात्मनि तुष्यति। भावार्थ योग के अभ्यास से निरुद्ध चित्त जिस अवस्था में उपराम हो जाता है और जिस अवस्था में परमात्मा के ध्यान से शुद्ध हुई सूक्ष्म बुद्धि द्वारा परमात्मा को साक्षात करता हुआ सच्चिदानंद घन परमात्मा में ही संतुष्ट रहता है। भावार्थ इंद्रियों से अतीत केवल शुद्ध हुई सूक्ष्म बुद्धि द्वारा ग्रहण करने योग्य जो अनंत आनंद है, उसको जिस अवस्था में अनुभव करता है और जिस अवस्था में स्थित यह योगी परमात्मा के स्वरूप से विचलित होता ही नहीं। श्लोक बाईस अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक यम लब्ध्वा चाप्रम लाभ मन्यते नाधिकः ततः यस्मिन् स्थितो न दुःखेन गुरुणापि विचाल्यते। भावार्थ परमात्मा की प्राप्ति रूप जिस लाभ को प्राप्त होकर उसे अधिक दूसरा कुछ भी लाभ नहीं मानता और परमात्मा प्राप्ति रूप जिस अवस्था में स्थित योगी बड़े भारी दुहक से भी चलायमान नहीं होता। श्लोक तेईस अध्याय छह।
आत्मसंयमयोग श्लोक तम विद्याद दुख संयोग वियोग योग संजितम स निष्व्येन योक्तव्यो योगो निर्विण्णचेत स भावार्थ जो दुख रूप संसार के संयोग से रहित है तथा जिसका नाम योग है उसको जानना चाहिए। वो योग न उकताए हुए अर्थात धैर्य और उत्साहयुक्त चित्त से निश्चयपूर्वक करना कर्तव्य है। श्लोक 24 अध्याय 6 आत्मसंयमयोग श्लोक स्नल प्रभवान कामांस्त्यक्त्वा सर्वान् शेषतः मनसेवेन्द्रियग्राम विनियम्य समततः भावार्थ संकल्प से उत्पन्न होने वाली संपूर्ण कामनाओं को निःशेष रूप से त्याग कर और मन द्वारा इंद्रियों के समुदाय को सभी ओर से भलीभांति रोककर। श्लोक 25 अध्याय 6 आत्मसंयमयोग श्लोक शनैः शनैरुपरमे बुधया धृति गृहीतया आत्मसंस्थ मनः कृत्वा न किंचिदपि चिंत्येत भावार्थ क्रम क्रम से अभ्यास करता हुआ उपरति को प्राप्त हो तथा धैर्ययुक्त बुद्धि द्वारा मन को परमात्मा में स्थित करके परमात्मा के सिवा और कुछ भी चिंतन न करे। श्लोक 26 अध्याय 6 आत्मसंयमयोग श्लोक यतो यतो निश्चरति मनश्चंचलं स्थिर तत्स्ततो नियम्य इदात्मनेव वशन नयेत भावार्थ यह स्थिर न रहने वाला और चंचल मन जिस जिस शब्दादि विषय के निमित्त से संसार में विचरता है उस उस विषय से रोककर यानी हटाकर इसे बार बार परमात्मा में ही निरुद्ध करे। श्लोक 27 अध्याय 6 आत्मसंयमयोग श्लोक प्रशांतमनसम ह्येन योगिन सुखमुत्तमम उपैति शांतर्जस ब्रह्मभूतम कल्मषम। भावार्थ क्योंकि जिसका मन भली प्रकार शांत है, जो पाप से रहित है और जिसका रजोगुण शांत हो गया है, ऐसे इस सच्चिदानंद घन ब्रह्म के साथ एक ही भाव हुए योगी को उत्तम आनंद प्राप्त होता है। श्लोक 28 अध्याय 6 आत्मसंयमयोग श्लोक युञ्जनेव सदात्मान्न योगी विगत कल्मष सुखेन ब्रह्मसंस्पर्शमत्यन्तं सुखमश्नुते। भावार्थ वह पापरहित योगी इस प्रकार निरंतर आत्मा को परमात्मा में लगाता हुआ सुखपूर्वक परब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति रूप अनंत आनंद का अनुभव करता है। श्लोक 29 अध्याय 6 आत्मसंयमयोग श्लोक सर्वभूतस्थमामान्न सर्वभूतानि चात्मनि ईक्षते योगयुक्तात्मा सर्वत्र समदर्शनः। भावार्थ सर्वव्यापी अनंत चेतन में एक ही भाव से स्थिति रूप योग से युक्त आत्मा वाला तथा सब में समभाव से देखने वाला योगी आत्मा को संपूर्ण भूतों में स्थित और संपूर्ण भूतों को आत्मा में कल्पित देखता है। श्लोक 30 अध्याय 6 आत्मसंयमयोग श्लोक यो मा पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्याह न प्रणश्यामि सच में न प्रणश्यति। भावार्थ जो पुरुष संपूर्ण भूतों में सबके आत्मरूप मुझ वासुदेव को ही व्यापक देखता है और संपूर्ण भूतों को मुझ वासुदेव के अंतर्गत गीता अध्याय 9 श्लोक 6 में देखना चाहिए देखता है, उसके लिए मैं अदृश्य नहीं होता और वह मेरे लिए अदृश्य नहीं होता। श्लोक 32 अध्याय 6 आत्मसंयमयोग श्लोक आत्मोपेयेन सर्वत्र समः पश्यति योऽर्जुन, सुख वा यदि वा दुःख स योगी परमो मतः। भावार्थ है अर्जुन, जो योगी अपनी भांति, जैसे मनुष्य अपने मस्तक, हाथ, पैर और गुदादि के साथ ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र और मलेच्छादिकों का सा बर्ताव करता हुआ भी उनमें आत्मभाव अर्थात अपनापन समान होने से सुख और दुख को समान ही देखता है, वैसे ही सब भूतों में देखना, अपनी भांति सम देखना है। संपूर्ण भूतों में सम देखता है और सुख अथवा दुख को भी सब में सम देखता है, वो योगी परम श्रेष्ठ माना गया है। श्लोक तैतीस अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक मन के निग्रह का विषय। अर्जुन उवाच योयम योगस्त्वया प्रोक्तः साम्येन मधुसूदन एतस्याहं न पश्यामि चंचलत्वात् स्थितिं स्थिराम। भावार्थ अर्जुन बोले, हे मधुसूदन, जो ये योग आपने संभाव से कहा है, मन के चंचल होने से मैं इसकी नित्य स्थिति को नहीं देखता हूँ। श्लोक चौंतीस अध्याय छह। आत्मसंयम योग श्लोक चंचली ही मनः कृष्ण प्रमाथि बलवद्रिम तस्याः निग्रहं मन्ये वायोरिव सुदुष्करम। भावार्थ क्योंकि हे श्री कृष्ण, ये मन बड़ा चंचल, प्रमथन स्वभाव वाला, बड़ा दृढ़ और बलवान है, इसलिए उसको वश में करना मैं वायु को रोकने की भांति अत्यंत दुष्कर मानता हूँ। श्लोक पैंतीस अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक श्री भगवानुवाच अश्रियम महाबाहो मनो दुर्निग्रहं चलम अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येन च गृह्यते। भावार्थ श्री भगवान बोले, हे महाबाहो, निसंदेह मन चंचल और कठिनता से वश में होने वाला है, परंतु हे कुंती पुत्र अर्जुन, ये अभ्यास गीता अध्याय बारह श्लोक नौ की टिप्पणी में इसका विस्तार देखना चाहिए और वैराग्य से वश में होता है। श्लोक छत्तीस अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक असंयतात्मना योगो दुष्प्राप इति मे मते विषयात्मना तु यत्ता शक्यो वाप्तुमुपायतः। भावार्थ जिसका मन वश में किया हुआ नहीं है, ऐसे पुरुष द्वारा योग दुष्प्राप्य है और वश में किए हुए मन वाले प्रयत्नशील पुरुष द्वारा साधन से उसका प्राप्त होना सहज है, यह मेरा मत है। श्लोक सैंतीस अध्याय छह। आत्मसंयमयोग श्लोक योगभ्रष्ट पुरुष की गति का विषय और ध्यानयोगी की महिमा। अर्जुन उवाच अयति श्रद्धयोपतो योगेचलितमानसः अप्राप्य योगसंसिद्धि का गतिं कृष्ण गच्छति। भावार्थ अर्जुन बोले, हे श्री कृष्ण, जो योग में श्रद्धा रखने वाला है किंतु संयमी नहीं है, इस कारण जिसका मन अंतकाल में योग से विचलित हो गया है, ऐसा साधक योग की सिद्धि को अर्थात भगवत साक्षात्कार को न प्राप्त होकर किस गति को प्राप्त होता है। श्लोक अड़तीस अध्याय छह।
आत्मसंयमयोग श्लोक कच्चिनो भयविभ्रष्टश्छिन्नाभ्रमिव नश्यति अप्रतिष्ठो महाबाहो विमुओ ब्रह्मणः पथि। भावार्थ है महाबाहो, क्या वह भगवत प्राप्ति के मार्ग में मोहित और आश्रय रहित पुरुष छिन्न भिन्न बादल की भांति दोनों ओर से भ्रष्ट होकर नष्ट तो नहीं हो जाता? श्लोक उनतालीस अध्याय छः। आत्मसंयमयोग श्लोक एयं मे संशये कृष्ण क्षयतुम रहस्य श्रेष्ठ त्वदन्यः संशयस्यास्य छेत्ता न ह्युपपद्यते। भावार्थ हे श्री कृष्ण, मेरे इस संशय को संपूर्ण रूप से छेदन करने के लिए आप ही योग्य हैं, क्योंकि आपके सिवा दूसरा इस संशय का छेदन करने वाला मिलना संभव नहीं है। श्लोक चालीस अध्याय छः। आत्मसंयमयोग श्लोक श्री भगवानुवाच पार्थ नैवेह नामुत्र विनाशस्तस्य विद्यते न हि कल्याणकृत कश्चिदुर्गतिः तात गच्छति। भावार्थ श्री भगवान बोले, हे पार्थ, उस पुरुष का न तो इस लोक में नाश होता है और न परलोक में ही, क्योंकि हे प्यारे, आत्मोद्धार के लिए अर्थात भगवत प्राप्ति के लिए कर्म करने वाला कोई भी मनुष्य दुर्गति को प्राप्त नहीं होता। श्लोक इकतालीस अध्याय छः। आत्मसंयमयोग श्लोक प्राप्य पुण्यकृतान लोकानुषित्वा शाश्वती समाः शुचीना श्रीमता गेहे योगभ्रष्टोभिजायते। भावार्थ योग भ्रष्ट पुरुष पुण्यवानों के लोकों को अर्थात स्वर्गादि उत्तम लोकों को प्राप्त होकर उनमें बहुत वर्षों तक निवास करके फिर शुद्ध आचरण वाले श्रीमान पुरुषों के घर में जन्म लेता है। श्लोक बयालीस अध्याय छः। आत्मसंयमयोग श्लोक अथवा योगीनामेव कुले भवति धीमताम एतद्धि दुर्लभतर लोकै जन्म यदि दृश्यम। भावार्थ अथवा वैराग्यवान पुरुष उन लोकों में न जाकर ज्ञानवान योगियों के ही कुल में जन्म लेता है, परंतु इस प्रकार का जो ये जन्म है सो संसार में निसंदेह अत्यंत दुर्लभ है। श्लोक तैतालीस अध्याय छः। आत्मसंयमयोग श्लोक तत्र तम बुद्धिसंयोग लभते पौर्वदेहिकम यत्ते च ततो भूयः संसिद्धौ कुरुनंदन। भावार्थ वहां उस पहले शरीर में संग्रह किए हुए बुद्धि संयोग को अर्थात संबुद्धि रूप योग के संस्कारों को अनायास ही प्राप्त हो जाता है और हे कुरुनंदन, उसके प्रभाव से वह फिर परमात्मा की प्राप्ति रूप सिद्धि के लिए पहले से भी बढ़कर प्रयत्न करता है। श्लोक चौवालीस अध्याय छः। आत्मसंयमयोग श्लोक पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते ह्यवशोऽपि सः जिज्ञासुरपि योगस्य शब्दब्रह्मातिवर्तते। भावार्थ व यहाँ व शब्द से श्रीमानों के घर में जन्म लेने वाला योग भ्रष्ट पुरुष समझना चाहिए। श्रीमानों के घर में जन्म लेने वाला योग भ्रष्ट पराधीन हुआ भी उस पहले के अभ्यास से ही निसंदेह भगवान की ओर आकर्षित किया जाता है तथा संबुद्धि रूप योग का जिज्ञासु भी वेद में कहे हुए सकाम कर्मों के फल को उल्लंघन कर जाता है। श्लोक 45 अध्याय 6 आत्मसंयमयोग श्लोक प्रयत्नाद्यत्मानस्तु योगी संशुद्ध कल्बिष अनेक जन्म संसिद्धस्ततो यात परां गतिम भावार्थ परंतु प्रयत्नपूर्वक अभ्यास करने वाला योगी तो पिछले अनेक जन्मों के संस्कार से इसी जन्म में संसिद्ध होकर संपूर्ण पापों से रहित हो फिर तत्काल ही परम गति को प्राप्त हो जाता है। श्लोक छियालीस अध्याय छः आत्मसंयमयोग श्लोक तपस्विभ्योधिको योगी ज्ञानिभ्योपि मतोधिकाय कर्मिभयश्वाधिको योगी तस्माद्योगी भवार्जुन भावार्थ योगी तपस्वियों से श्रेष्ठ है, शास्त्रज्ञानियों से भी श्रेष्ठ माना गया है और सकाम कर्म करने वालों से भी योगी श्रेष्ठ है। इससे है अर्जुन, तू योगी हो। श्लोक सैंतालीस अध्याय छः आत्मसंयमयोग श्लोक योगी नामपि सर्वेषां मद्रतेनात्रात्मना श्रद्धावान भजते यो मां समे युक्ततमो मतः भावार्थ संपूर्ण योगियों में भी जो श्रद्धावान योगी मुझमें लगे हुए अंतरात्मा से मुझको निरंतर भजता है, वो योगी मुझे परम श्रेष्ठ मान्य है।